आज बजेट सत्र का आरंब हो रहा है तब राश्पति द्रवपुदी मुर्मुजी का मारधर्शन और कल निर्मला सितारामंजी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से ये नारी शक्ति के साक्षातकार का परवा है साथियों मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में सब ने अपना अपना कारिय किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि जिनको आदतन हुर्दन करने का स्वभाव बन गया है जो आदतम लोकतांत्रिक मुल्यों का चीरहरण करते हैं ऐसे सभी मान्य सांसद आज जब आखरी सत्र में मिल रहे है तब जरूर आत्मन निरिक्षण करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसदिय क्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नगम भी पता नहीं होगा जिनोंने इतना हुड़दंग होला किया होगा लेकिन विरोध का स्वर्थ तीखा क्यों नहीं हो आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहीं हो लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को रभानमित किया होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दिनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तबारीख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिन्होंने भले विरोत्ता किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभा का दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हीतों का कंसन दिखाया होगा हमारे खिलाब तीके से तीकी प्रतिक्या की होगी उसके बावजुद भी मैं आवश्य मानता हूं कि देश का एक बहुत बड़ा वर्ग लोकतंत्र पेमी सभी लोग इस व्यहवार की सराना करते होंगे लेकिन जिनोंने सिर्फ और सिर्फ नकारात्मक्ता, हुर्दंग, शरारत्पुन व्यहवार ये जो किया होगा उनको शाहिद ही को याद करे लेकिन अब ये बजेट 17 आउसर है पश्चाताप का भी आउसर है, कुछ अच्छे फुट्प्रिंट छोड़ने का भी आउसर है तो मैं ऐसी सभी मान्य साउसदों से आगर करूँगा, कि आप इस अवसर को जाने मत दीजिए उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए देश हित में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को दें और देश को भी उत्साव और मंग से भर दें मुझे भी स्वास है, आप तो जानते ही है कि जब चुनाव का समय निकट होता है तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है हम भी उसी परंपरा का निर्भा करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपके समक्ष लेकर के आएंगे इस बार एक दिशान निर्वेशक बाते लेकर के देश की वित्न मंत्री निर्भाला जी हम सब के सामरे कल अपना बजट पेश करने वाली है साथियों मुझे विश्वास है कि देश नित्य प्रगति की नई नई उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है सर्वस परसी विकास हो रहा है सर्वांगिन विकास हो रहा है सर्वस समावेशक विकास हो रहा है ये यात्रा जनता जनार्दन के आशिरवात से बिरंतर वनी रहेगी